स्वागत है आपका दोस्तों टेक्नो गुरू स्टेडी एंड फन चैनल में और जहां पे हम स्टडी करते हैं विद फन सबसे पहले मैं आपको एक बात मजे की बात बताना चाहूंगा यहां पे दो वर्ड्स यूस होते हैं फन एंड फनी फन फन इस फन एक ऐसी चीज है जो आपको एक्साइटिड करती है जिसे बहुत एक्साइटिड हो उसके बाद जैसे अभी मैंना आपको बताया है फनी फनी एक ऐसा वर्ड है जिससे आप कुछ कोमेडी सरकश देख रहे हो कपिल का सो देख रहे हो कुछ ऐसा हाँसी मजाक बड़ा चीज देख लिए जो की इमीजेटली आपको एंजोई करते हो हाहाहा आप हसते हो आप एकदम से रियक्ट करते हो वो फनी हो गया कुछ छीज स तो एक्चली में फणी मीन्स लाइक जब हम हंसते हैं तो उसको फणी इंटनेट में आप एक वर्ड यूज करते हैं लॉल लॉल मीन्स लाफ आउट लाउट वाट लाउट वो होता है न कि कुछ किसा सुना दिया किसी न और आप जैसे उपर नीचे उटो पटक के हंसते हैं तो उसको बोलते हैं लाफ एट लाउट मीन्स लॉल उके इसका मतलो हुआ लॉल तो यह भी एक फणी कुछ चीज आपने दे वीडियो देख लिया किसे बात किसी कोई जोक मार दिया एक दम से तो उसको बोलते हैं लाउट नाफ यूल यह र्याक्शन देते हो आप उसका राइट तो यहां एक और वर्ड यूज के जए जाता है इंट्रेंट पर उसको बोलते हैं लमा और LMAO लास लाफ माई एस ओ उ बहुत फ़नी लाइक खुशिस जूम उड़ते एकदम से फ़नी कुछ चीज देख लिया आप ने तो इसको बहुत है लास और सॉरी लाफ जुश में उपर निचे उठ उठव के याप बरी चालत हो इस को दोस्तों जब आप को ऐसे कुछ चीज आ जाते हैं जहां पर आप कुछ help कुछ express यूस कर सकते हैं like you can say it's very hilarious या जब आप उसके बारे में बोलते ही hilarious कुछ something you have seen very very funny you can say जो funny आपने कुछ ऐसा बहुत ही funny देख लिया तो उसको आप expect कर सकते ही it's very hilarious so कभी-कभी situation ऐसे हो जाती है कि आप आप लोग serious होते हो और अचानक से अचानक से आप वस्ट like बहुत जोर से हंसने लगते हो जैसे कुछ आप के mind में आ गया कुछ चीज ऐसी आगी funny और एक आप लोग serious थे और अचानक हंस लेगा आप से रुका ही नहीं गया और आपने जोर से हंस दिया तो आप किसी से आप उस expression को बताना है English में तो कैसे बताएंगे आप बोलेंगे जैसे oh suddenly then afterwards I washed out laughing so यहां पर मैंने आपको लिख भी दिया I washed out laughing so you couldn't control it suddenly आप serious थे लेकिन एकदम से आपको कुछ हंसी आप और इसी words को इसी sentence को आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि I couldn't stop laughing कि मैं अपना हंसी रोक नहीं पाया तो यह भी आप use कर सकते है I couldn't stop laughing right you can say this also job up culture what a funny day click which excited they can't do this clear you can use it कभी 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 क्या होता है कि आपके सामने a group of friends for the hour book which joke martin kuch funny things cat a mobile team stay making up goes time to go samajan a time kick a bowl gay can't even get तो आप उस time कैसे उस चीज को handle करोगे क्या बोलोगे आप I am sorry I don't get it you can say like that आप ऐसा बोल सकते है I am sorry I don't get it right यह आप बोल सकते है easily और कभी कभी क्या होता है दोस्तों कभी कभी आप जैसे फ्रेंट सर्कल में बैठे हो यह कहीं भी जैसे बात चल रही है कुछ और कुछ लोग किसी नहीं एक जोक मारा जैसे हम बोलते हैं कि यार उसने क्या जोक मारा सला मेरे को पता है नहीं चला ना हसी पता नहीं क्यों हसरे थे फेक हसरे थे साले ऐसे करके कि यार इसमें तो कुछ है नहीं दम नहीं है क्या बोला और भालतु में ऐसे ही हंस रहे हैं तो उस टाइम के लिए हम क्या करेंगे हम एक दो तिन sentences we can use तो मैं आपको यह बताऊंगा क्या कैसे तो यहां पर मैंने कुछ sentences उठाए हैं यह मैंने English movies से उठाए थे तो friends first of all जब कोई joke करता है joke मारता है जो कोई friends अगर आपका कुछ सुनाया किस्सा उसने और आपको हांसी नहीं आई आपको पता नहीं कुछ मतलब मज़ा नहीं आया कुछ है नहीं इसमें दम नहीं है joke में और सभी हंसन है लेकिन आप नहीं हंसना चाहते तो आप you can say that time आप यह sentence easily use कर सकते है और it's lame मतलब कुछ दम नहीं है इसमें ऐसे कुछ बोल सकते है it's lame so it's corny जब कोई एक joke करता है आपका friend अगर जिससे मजाग हंसी मजाग कर रहे हैं और इसमें कुछ आसी बात बोल दीसे fake ही हंसते हैं कुछ लोग जैसे fake हंसती है right fake हंस दिया तो जैसे fake ऐसे बच्चे लोग children लोग जब खेलते हैं तो हा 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 ऐसे ही कर जाते हैं कुछ बच्चे ऐसे ही मतलब बच्चे करते हैं actually है तो कुछ चीजें ऐसी कुछ समझ में नहीं आ रहा या कुछ ऐसी ही है तो कुछ जो ऐसे ही होते हैं उसको बहुते हैं something corny it's like corny corny you can say it's corny corny mean जो बच्चे लोग आपस में खेल रहे होते हैं या कुछ आपस में जोग कर रहे होते हैं तो इसको you can say it's corny right or now it's it bombed मैं कुछ जो जいसे कुछ आप हंसी मजाक करते हैं दोस्तों के साथ like आपका ध्यान नहीं था किसी दोस्त ने एक और किसी ने सुना नहीं, मतलो ध्यान नहीं दिया, लेकिन इसमें दम था, तो इसको बोल सकते, इसको आप बोल सकते, इसको आप बोल सकते, इसको आप बोल सकते, जैसे कोई बंदा सुन रहा है, और बाकी आपने ध्यान से सुना, चार बंदों नहीं सुना, लेकिन ये दमदा तो it's warmed you can say it's warmed mean कुसी को पता नहीं चला लेकिन हो गया धमाका तो हो गया तो next you can say कुछ लोग racism के उपर जैसे कि जाती प्रथा किसी के उपर मजाक करना किसी के face, किसी के body के उपर मजाक करना गंदा मजाक करना मजाक जिसको बोलते हैं जो अच्छा नहीं है ऐसा जो करने नहीं चाहिए लेकिन you can say it as offensive, right? तो जैसे कुछ और भी expressions होते हैं, जैसे आप बोलते हैं it's terrible or awful like it's not good, some joke which are not good, जो कि अच्छे नहीं है अब आच्छा नहीं लगा तो उस तेम आप उसको बोलते हैं it's terrible or awful तो ये सभी मैंने sentences आपको बताएं, जब कोई आपका दोस मजाक करता है joke करता है, तो कौन-कौन expression कहां use होते हैं कुछ लोग use करते हैं dirty jokes, right? dirty jokes हम बोलते हैं dirty jokes मारा है dirty jokes actually मैं, dirty jokes वो joke होता है, या वो मजाक होता है, कुछ लोग sex के उपर jokes बना देते हैं या कुछ तो उसको फोलते हैं dirty jokes, okay? thank you दोस्तो, thank you, आज के लिए दना ही, धन्यवाद कुछ